स्री सोनक जी ने प्रसन पूछा हे सूत जी आप प्राणी मात्र कल ल्यान के लिए कोई ऐसा पवित्र गरंत सुनाएं जिससे मनवाणी पावन हो सके तो सोनक जी ने 6 प्रसन किये हैं सूत जी से किम स्रेय प्राणी मात्र को क्या करना चाहिए प्राणी का कल्यान कैसे हो किम स्रेय स्रेय सास्त्रम क्या सार है हमारे सास्त्र कितने है और सास्त्रों का क्या प्रयोजन है दूसरा प्रशन किया है कि भगवान के अवतार कितने हुए और भगवान ने जब अबतार लिया तो भगवान ने कौन-कौन सी लीला इस धराधाम पर करी और जब भगवान इस धराधाम पर छोड़ के गई तो धरम किसकी सरण में गया कियम प्रब्रजन्तो मन पेतम पेतक्रत्यम धुईपायनो बिरह कातर आजुहाव पोत्रेतीतनमेतयातरवो विनिदो तमसरभभोत हिर्दयम मुनिमान तोस्मी कियस्वान भाव अखेले सुदसारे मेकं आध्यात्म दीपमतित्तां ततुन्यधं संसारिन करुणा आय पुरान गुयं तम्भ्यास सुनुनुप्यामि गुरु मुनीनां किनारायनम नमस्कृत्यों नरमचेव नरूतमं देवीम स्वरास्वतिम्भ्यासं तो भगवान ने यहां अपने गुरुदेव का ध्यान का है गुरुदेव जब प्रशन हो जाते हैं तो प्राणी मात्र का कल्यान हो जाता है गुरुदेव की ऐसी किरपा होती है जीवन में कल्यान के हेतू प्राणी मात्र का यही एक नाम है शुकुदेव भगवान कौन थे राधा कृष्ण के लाड़ ले शुख जब इस धराधाम पर भगवान कृष्ण और राधा लीला करने के लिए आए तो तोता छटपटाने लगा हे प्रभू मुझे भी इस धराधाम पर ले चलिए तो राधा जी ने कहा है हे सुख तू वहाँ पर क्या करेगा कि मैं वहाँ कथा सुनूँगा आपका दर्शन करूँगा